हाय गाइस, मेरा नाम है विशाल एंड आज मैं आपको कुछ बताने वाला हूँ। तो मैंने रिसेंटली अपने फ़ोन में एक ऐप डाउनलोड की थी जो कि क्लेम करती है कि वो solar energy को यूज़ करके मेरे मोबाइल की बैटरी को चार्ज कर सकती है। और यहाँ पे आप इस ऐप के अंदर देख सकते हैं कि यहाँ पे एक सोलार पैनल बना हुआ है एंड नीचे लिखा हुआ है एक्टिवेट, और जैसे मैं एक्टिवेट करूँगा ये ऐप क्लेम करती है कि ये मेरे लाइक फ़ोन की बैटरी को चार्ज करेगी solar energy को यूज़ करके। I know and आप भी जानते हैं कि ये ऐप हंड्रेड परसेंट फेक है, ये जस्ट एक प्रैंक ऐप है। बट मैं आपको बताना चाहता हूँ कि ये जो पर्टिकुलर थिंग है जो ये ऐप क्लेम कर रही है ये रियलिटी हो सकती है और कैसे हो सकती है वही आज मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो अगर आप इंटरेस्टेड है इसी नई टेक्नोलॉजी में और जानना चाहते हैं कि आप फ्यूचर में कैसे अपने लाइक solar energy को यूज़ करके अपने फ़ोन की बैटरी को चार्ज कर सकते हैं, तो ये वीडियो देखते रहिए क्योंकि काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है एंड मैंने लेटेस्ट टेक्नोलॉजी को इस वीडियो में कवर किया है। तो हम सब जानते हैं कि करंटली हमारे पास एक टेक्नोलॉजी अवेलेबल है जिससे हम सोलार सेल्स, solar panels को यूज़ करके solar energy को कन्वर्ट करते हैं इलेक्ट्रिकल एनर्जी में और then हम उसे यूज़ करते हैं अपने डे टू डे अप्लायंसेस को लाइक रन करने के लिए। अब ये जो सोलार सेल्स है या solar panels है बहुत जगह यूज़ नहीं होते हैं because इनके लिए बहुत ही ज़्यादा सरफेस एरिया चाहिए होता है। तो जो बड़ी-बड़ी इलेक्ट्रिकल कंपनीज़ है जैसे Adani, Reliance and like Tata, ये लाइक एक पर्टिकुलर बहुत बड़ा लैंड खरीद लेते हैं एंड उन पे solar panels बिछा देते हैं। तो वहाँ से वो बहुत ही ज़्यादा solar energy को कन्वर्ट कर लेते हैं इलेक्ट्रिकल एनर्जी में एंड then वो हमें सप्लाई करते हैं। एंड बहुत से लोग ऐसे होते हैं जो अपने घर की छत पे, अपनी बिल्डिंग की छत पे लगाते हैं एंड गवर्नमेंट स्ट्रीट लाइट्स के यहाँ यूज़ करती है solar panels को, बट ये बहुत ही ज़्यादा यूज़ नहीं किया जाता। मतलब हर घर में solar panels आपको देखने को नहीं मिलेंगे because हमारे पास बहुत सारे लाइक एनर्जी सोर्सेज है, बट बहुत सारे एनर्जी सोर्सेज ऐसे हैं जिनसे लाइक एनवायरनमेंट पे बहुत ही ज़्यादा नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ता है एंड solar energy ऐसी एक एनर्जी सोर्स है जिन जिससे एनवायरनमेंट पे कोई भी नेगेटिव इम्पैक्ट नहीं पड़ता है। बट करंटली जो हमारे पास टेक्नोलॉजी अवेलेबल है उसकी मदद से हम solar energy का फुल पोटेंशियल यूज़ नहीं कर पा रहे हैं। इसीलिए दुनिया भर के साइंटिस्ट ने लाइक मिल के बहुत ही अच्छा काम किया। एंड स्पेशली मैंने रिसेंटली एक आर्टिकल पढ़ा था जिसमें कोरिया के किसी डॉक्टर ने एक एक्सपेरिमेंट किया था, मुझे एग्जैक्टली मैं नाम याद नहीं है बट मैं आपको आर्टिकल का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा तो आप चेक कर सकते हैं। तो वहाँ के एक किसी डॉक्टर ने एंड दुनिया भर के दूसरे साइंटिस्ट ने मिल के एक लाइक transparent solar cells बनाया है या फिर ट्रांसपेरेंट सोलर पैनल बनाया है जिसकी मदद से आप लाइक solar energy को कन्वर्ट कर सकते हो इलेक्ट्रिकल एनर्जी में। अब इससे होगा क्या, मैं सबसे पहले आपको बता दूं कि ये जो नया ट्रांसपेरेंट सोलार सेल है या फिर सोलार पैनल है वो एक तो ट्रांसपेरेंट है और दूसरा ये कि वो बहुत ही ज़्यादा पतला है। इससे होगा ये कि आप ये जो पर्टिकुलर सोलार पैनल है वो अपने डिवाइस मतलब स्मार्टफोन में यूज़ कर सकते हो। एंड जैसा कि ये ऐप क्लेम, क्लेम करती है कि ये आपके डिवाइस की बैटरी को solar energy से चार्ज कर सकती है, तो ये फ्यूचर में एक रियलिटी बन सकती है अगर हम इन transparent solar panels को अपने डिवाइसेस में यूज़ करना स्टार्ट कर दे। बट ट्रांसपेरेंट जो solar panels है वो स्मार्टफोन में यूज़ करना तो ठीक है, बट इसका जो मेन यूज़ होगा वो होगा स्काई स्क्रैपर्स में या फिर बड़ी-बड़ी बिल्डिंग्स में, जहाँ पे बहुत ही ज़्यादा टिंटेड मिरर्स को use kiya jata है एंड जहाँ पे एनर्जी की रिक्वायरमेंट बहुत ही ज़्यादा होती है। ऐसे में वो पूरी बिल्डिंग अपने आप में ही खुद की एनर्जी रिक्वायरमेंट को फुलफिल कर सकती है। मैं आपको बताता हूँ कैसे। तो आप सबको पता है कि बड़े-बड़े टिंटेड ग्लास लगवाए जाते हैं बड़े-बड़े स्काई स्क्रैपर्स में, तो उन टिंटेड ग्लास को हम रिप्लेस कर सकते हैं transparent solar panels से। इससे होगा ये कि जो बिल्डिंग का वर्टिकल एरिया होता है वहाँ पे पूरे solar panels हम लगा देंगे ट्रांसपेरेंट, एंड जैसे ही धूप आएगी वो सारा जो बिल्डिंग का वर्टिकल सरफेस एरिया है वो अपने आप में ही solar energy को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करते रहेगा। और ऐसे में होगा ये कि बिल्डिंग लाइक खुद बिल्डिंग अपनी जो एनर्जी रिक्वायरमेंट है उसको फुलफिल कर देगी। I know मैंने थोड़ा सा आपको कंफ्यूज कर दिया हूँ मे बी, बट मेरे कहने का मतलब यही है कि जो नॉर्मल ग्लास है उनको हम रिप्लेस कर सकते हैं transparent solar panels से, जो हम लगा सकते हैं बिल्डिंग के एक्सटर्नल सरफेस एरिया पे, या फिर हम नॉर्मल विंडोज़ की तरह use कर सकते हैं इन्हें हमारे घर में। एंड जो भी सोलर solar energy इन विंडोज़ पे स्ट्राइक होगी वो इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट हो जाएगी, एंड हम उस स्टोर्ड सोलर या लाइक स्टोर्ड इलेक्ट्रिकल एनर्जी को use कर सकते हैं हमारे घर के अप्लायंसेस को रन करने में। तो यार बहुत ही कमाल की टेक्नोलॉजी है एंड मैं पर्सनली बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ because future काफ़ी ज़्यादा ब्राइट है। लाइक इलेक्ट्रिकल कार्स आ रही है, ऐसे solar panels बन चुके हैं जिन्हें हम बहुत ज़्यादा वाइडली use कर सकते हैं, लाइक विंडोज़ में, स्काई स्क्रैपर्स में, मोबाइल फ़ोन्स में, कार्स में use कर सकते हैं इनफैक्ट। तो काफ़ी ज़्यादा ये वाइडली use किए जा सकते हैं। एंड फाइनली जो renewable energy सोर्सेज है उनको हम, उनके पोटेंशियल को हम बहुत ही अच्छी तरीके से use कर पाएंगे। तो मैं पर्सनली बहुत ज़्यादा खुश हूँ। एंड आप क्या सोचते हैं इस टेक्नोलॉजी के बारे में मुझे कमेंट करके बताइए। तो यहाँ पे ये वीडियो खत्म हो जाती है और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को Subscribe कर देना एंड कमेंट करके बताना कि आप अगली वीडियो किस टॉपिक पे देखना चाहते हो, और Subscribe कर देना मेरे चैनल Technalist को, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसी वीडियोस लाता रहता हूँ। और मैं आपको मिलता हूँ अपनी अगली वीडियो में। बाय।